अगर पाँच हज़ार से अधिक रुपए ट्रांसफ़र कर रहे हैं और आपने वहाँ पर लिमिट सेट कर रखी है या फिर आपने लिमिट सेट नहीं की है, आपकी बैंक की तरफ से वो लिमिट सेट है, तब तो आप उसे किस तरीके से बढ़वा सकते हैं और ऐसी स्थिति में आप किस तरीके से पैसे ट्रांसफ़र कर सकते हैं, तो चलिए जान लेते हैं। जैसे कि यहाँ पर दिख रहा है कि पाँच हज़ार, ठीक है, यानी कि आप 24 घंटे में पाँच हज़ार ही रुपये ट्रांसफ़र कर सकते हैं, ठीक है। कई बार ऐसा होता है हमें पैसे की अधिक ज़्यादा ज़रूरत होती है, तो ठीक है, तो हम यूपीआई के माध्यम से इससे हम पाँच हज़ार रुपये ही ट्रांसफ़र कर सकते हैं। चलिए मैं आपको यहाँ पर दोबारा करके दिखाता हूँ। जैसे कि इस सेल पर हम सिंपली क्लिक करते हैं, उसके बाद में हम अपना बैंक यहाँ पर सिलेक्ट कर लेंगे, उसके बाद में हम नेक्स्ट पर सिंपली क्लिक करते हैं, ठीक है। यहाँ पर हम पाँच हज़ार रुपये भी एंटर कर अपना यूपीआई यहाँ पर पिन एंटर कर देता हूँ। यस करने के बाद अभी आप देख पाएंगे पैसे ट्रांसफ़र हो रहे हैं कि नहीं हो रहे हैं, ठीक है। तो देख सकते हैं पैसे ट्रांसफ़र हो चुके हैं, ठीक है। आपके पास दो ऑप्शन होते हैं, जैसे कि या तो आप यहाँ पर देखने को मिला है कि पाँच हज़ार, ठीक है, या तो आप पाँच हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करें, ठीक है, या फिर आप दस हज़ार रुपये ट्रांसफ़र करना चाहते हैं तो आपको यहाँ पर चौबीस घंटे यानी कि 24 घंटे बाद आप यहाँ पर अपनी ब्रांच आपको कांटेक्ट करना है, यानी कि अपनी ब्रांच में जाना है और आपको ब्रांच वालों से कहना है कि जो मेरी यूपीआई की लिमिट है वो पाँच हज़ार रुपये है, तो आप उसे बढ़ा दीजिएगा, ठीक है। तो वो आपसे एक एप्लीकेशन लिखवाएंगे और आपकी जो लिमिट है वो वहाँ पर बढ़ जाएगी, ठीक है। तो इस तरीके से तो आप यूपीआई जो लिमिट है वो आप बढ़वा सकते हैं। हालांकि आप एटीएम से भी पैसे निकाल सकते हैं, तो उसकी जो लिमिट है वो अलग होती है, ठीक है। जैसे कि पच्चीस हज़ार या फिर आपकी बैंक के जो खाता है उस पर भी निर्भर करती है और जो आपको एटीएम कार्ड दिया गया है उस पर भी निर्भर करती है, आखिर वो एटीएम कार्ड किस तरीके का है, ठीक है, तभी उसी हिसाब से आप पैसे को विड्रॉ कर सकते हैं। तो दोस्तों अगर आपका फिर भी कोई सवाल रह जाता है तो मुझे नीचे कमेंट सेक्शन में बता सकते हैं। मिलते हैं नेक्स्ट video में।